नमस्कार दोस्तों मेरे चनल पर आप सबका स्वागत है आज मैं आपको बेसन के पाँच पैस्पैक बताने वाली हूँ जिसे आप घर पर ही तयार कर सकते हैं और अपने चेहरे को दाग धबों से चुटकारा पा सकते हैं आपका रंग गोरा हो सकते हैं आपके पिंपल्स दू आपको बताने वाली हूँ तो वीडियो पूरा जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ फ्रेंड्स और फेम्ले के साथ वीडियो जरूर शेयर कीज़ेगा मैंने मेरे चैनल पर और बहुत सारे वीडियो जाले हुए है आप उने भ साद्ससकेर को सब्सक्रेग करना अग्ड्व मेरा रहे हों दोस्ते है आपको पांच वेस्टे वाली हूं तो बैसन को ने मिला कर अच्छे से चेहरे पर लगाना है आपको एक चमच पेसन लेना है और Państwo कादा से कमस्च लेना है ग़ाया पतला दयोट दोसे सब्सक्राइवा इसलिए आप हपते में तीन या चार वर से लगा सकते हैं इसे लगाने से आपका चेहरे का रख गोरा हो जाएगा आपके चेहरे पर जो भी दाग दपय वह भी दूर हो अग्ला फेस्पाइक बैसन का वह है वे अको शहत लीना है और निम्बू कर दिना है वह मिला कर आपको चेहरे पर लगाना है एक चमच निपन रख लेना है इसे अच्छाइगा लेना है और आपका रंग भी निखरने लगेगा बेसन बेसन में हल्दी पाउडर और थोड़ा सा निम्बू का रस मिला लेना है तीसरा पेस्पैक में आपको बता रही हूं जो है आपका चेहरा काला पड़ गया है दूप की वज़े से वह दूर हो जाएगा एक चमच बेसन लेना है आद पेस्ट जैसा कर ले ना है जब देना है जादा पतली पेस्ट हमें नहीं करनी है लगा लेना है इससे जो है अफ़ीट यह संटेनी दूर होती है जो भी पेस्पैक आपको बता रही हूं इसे आपको अच्छे से चेहरे पर सूख देना है 10-15 मिनिट तक और फिर चाहरा दोल तो तो और दृद यही के आपकी खुलतकों और पोर मोसा न'll करें रहें के निष्ट जाओं यह को इस्तिमाल कर सकते हैं if a face packed हITCH we own पानी या फिर पतला करने के जादा नहीं करना है और फिर अच्छे से मिला करने से आपको जुरिया रहे हैं उससे आपको बचा होगा यह जो बदा है इसका कोई भी साइड़ नहीं है क्योंकि हम जो भी घर पर हमारी चीज़े वोड़ा है लगा सकते हैं और आपके स्कीन में इससे क्लो करने लगे हैं आपके रंग निखर जाएगा दागदब्बे भी दूर हो जाएंगे पिंपल्स दूर हो जाएंगे आपकी टैनिंग अगर होगी वह भी चली जाएगी एक्स्ट्र ओयल रिमो हो जाएगा जूरियों से भी बचा ह में आज आपको ये पैसबाइक बताए हैं मेरा वीडियो को फेंस साथ मेरे विडियो को आपये पने चाहिब इसाथ कर सकते हैं आज कि वच्वेडियो फेंपले संसे इस somethinा सफंट कर सकते हैं आज की वीडियो में पूरा देखने के लिए धन्यवाद